बीजेपी ने पिछले दिनों लगातार पिछड़ी जातियों के सम्मेलन कराए थे। इन सम्मेलनों की सफलता से उत्साहित पार्टी अब इन सम्मेलनों को जिले जिलों तक से में आयोजित कराने जा रही है। इस विषय पर प्रदेश के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य से खास बातचीत की Zee मीडिया संवाददाता उत्कर्ष चतुर्वेदी ने।
उत्तर प्रदेश में लोकसभा चुनाव की तैयारी में जुट गई भारतीय जनता पार्टी ओबीसी सम्मेलनों के जरिए एक बड़ी तैयारी कर रही है। ओबीसी सम्मेलनों को बीजेपी ने एक बड़े हथियार के तौर पर और खास तौर पर सियासी हथियारों के तौर पर बनाया है। उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य मेरे साथ हैं। सर, आपके नेतृत्व में ओबीसी सम्मेलन हुए लगातार, एक महीने तक लंबा ये कार्यक्रम चला। विपक्षी पार्टियां भी अब ओबीसी सम्मेलन करने जा रही हैं। आपको क्या लगता है 2019 में सारी राजनीति क्या ओबीसी जातियों के बीच में या उनके इर्द गिर्द घूमने वाली है?
देखिए, जो विपक्षी पार्टियों की आप बात कर रहे हैं, उन्होंने पिछड़े वर्ग के साथ कभी न्याय नहीं किया। किसी ने अपने परिवार के लिए काम किया, किसी ने अपने मतलब निजी हितों की दृष्टि से काम किया, लेकिन पिछड़े वर्ग के लिए सही मायने में अगर किसी ने काम किया है तो भारतीय जनता पार्टी ने किया है, भारत के प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी ने काम किया है, हमारे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री आदरणीय योगी जी ने काम किया है। और स्वाभाविक तौर से देश का भी और प्रदेश का भी जो पिछड़ा वर्ग है उसकी पार्टी बीजेपी बन गई है और इस संपूर्ण पिछड़े वर्ग के नेता के रूप में जिनके प्रति पिछड़े वर्ग का विश्वास पूरी तरह से बन चुका है वह माननीय नरेंद्र मोदी जी हैं। 2019 का चुनाव निश्चित तौर से हम एक बड़ी जिम्मेदारी मानते हैं, चुनौती मानते हैं, लेकिन चौवन प्रतिशत पिछड़ा वर्ग जिसमें से सर्वाधिक वोट मैं मानता हूं कि मोदी जी को फिर से प्रधानमंत्री बनाने के लिए भाजपा को मिलेगा। जो लोग माननीय नरेंद्र मोदी जी के पथ की बाधा बनना चाहते हैं, जनता में उनका कोई, मैं समझता हूं कि उनकी स्वीकार्यता नहीं बची है। और अभी हमने प्रदेश में जो कार्यक्रम किए थे लगातार, इसके बाद यह भी पार्टी ने तय किया है कि हम जिले स्तर पर भी पिछड़े वर्ग के बड़े-बड़े सम्मेलन करेंगे।
आखिरी दो सवाल सर कि अब आपका असेसमेंट क्या रहा, जो आपने फीडबैक लिया, आप कितना ऐसे संतुष्ट हैं इन सम्मेलनों से और आप क्या मानते हैं कि ये कितना सफल कार्यक्रम रहा? दूसरा, क्या इसी में जो एक चीज़ जोड़ दूं कि क्या इसे घोषणाओं का सम्मेलन कह सकते हैं? रोडों के नाम आपने दिए, कई सड़कें आपने दी, मेडिकल कॉलेज की घोषणा हुई इन्हीं सम्मेलनों में, क्या ये जातियों को लुभाने का प्रयास भी था?
नहीं नहीं, ये महापुरुषों के प्रति आदर प्रकट करना है, उनको सम्मान देना है।
पिछड़ों का इसमें जो खासतौर पर योगदान रहेगा, पार्टी इसको समझ रही है और इसीलिए इस कार्यक्रम को अब जिलों तक ले जाया जाएगा। कैमरा पर्सन अमरीन शाह के साथ उत्कर्ष चतुर्वेदी, लखनऊ, Zee मीडिया।